Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज हम बनाने जा रहे हैं Crispy Mushroom pakora, जो बहुत ही टेस्टी है, बहुत शानदार है। हम इसे बिल्कुल अलग और नए तरीके से बनाएंगे। और साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पर भी ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाले नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर कुछ mushroom लिए हैं। अगर mushroom ऊपर से थोड़े से काले होते हैं कई बार, तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा इस तरह से मैदा छिड़कें, इसे अच्छे से मिक्स कर लें या टॉस कर लें। और अब इसे फिंगर से इस तरह से रब करेंगे तो इसके ऊपर की जितनी भी डस्ट होगी या कालापन होगा वो आसानी से उतर जाता है। देखिए इस तरह से। इसके बाद हमने mushroom को अच्छे से धो लिया है और उसके बाद साफ़ कपड़े से पोंछ लिया है। और ये देखिए mushroom तैयार है। और अब हम इसका ये नीचे का पार्ट हटा देंगे और इसमें ये देखिए कैविटी बन जाती है जिसमें हम स्टफिंग भरेंगे। और ये जो mushroom का बचा हुआ पार्ट है जिसे हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप उसे छोटे टुकड़ों में काट कर इसके mushroom के परांठे बना सकते हैं, सब्जी बना सकते हैं या फिर सूप में भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से हमने सभी mushroom में कैविटी बना ली है। और अब हम इसके लिए स्टफिंग की तैयारी करेंगे। स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पर दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, साथ ही दो चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च लेंगे इसमें, और एक बड़ा चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ लेंगे। साथ ही तीन बड़े चम्मच इसमें मैंने यहाँ पर cheese लिया है। आप कोई सा भी चीज़ अपनी पसंद से इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर डाइस cheese यूज़ किया है। साथ ही में मैं इसमें एक चम्मच schezwan chutney डाल रही हूँ और थोड़ा सा हम इसमें नमक छिड़क देंगे। नमक हम बिल्कुल कम डालेंगे क्योंकि cheese में भी है और साथ ही schezwan chutney में भी नमक है। मैं इसमें आधा चम्मच schezwan chutney और डाल रही हूँ। इसकी क्वांटिटी आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जितना स्पाइसी आप चाहते हैं उतनी आप इसमें schezwan chutney डाल सकते हैं। इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम mushroom लेंगे और इसमें चम्मच से ये स्टफिंग डाल देंगे इस तरह से। जैसे मैंने यहाँ पर डाइस cheese लिया है, आप चाहें तो इसकी जगह पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसकी जगह आप जो सोया न्यूट्रेला का जो चूरा होता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास जो भी घर में ईज़िली अवेलेबल सामान हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ये हमने इसी तरह से देखिए सारे mushroom को अच्छे से फिल कर लिया है। और अब हम इनकी कोटिंग के लिए एक बैटर तैयार करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर एक बाउल में तीन चम्मच मैदा लिया है, साथ ही इसमें तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर या अरारोट ले लेंगे। साथ ही थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से बैटर में नमक मिर्च डालने से जो पकोड़े हैं वो बाहर से भी उनका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, यानी बाहर से वो फीके नहीं लगेंगे आपको। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे।
और ये बैटर तैयार है, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। और अब हमने यहाँ पर इस बाउल में फ्रेश ब्रेड क्रम्स लिए हैं। आप चाहें तो ड्राइड ले सकते हैं, जैसे कोई भी आपके पास ब्रेड पड़ी हो घर में, आप उसे बस नॉर्मली ग्राइंडर जार में पीस लें और इस तरह से आप इसे फ्रेश ब्रेड क्रम्स तैयार कर सकते हैं। या फिर अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे प्लेट में ही इस तरह से सूखने दीजिए, रूम टेम्परेचर पर रख दीजिए या फिर ढककर आप इसे धूप में भी रख सकते हैं। तो फिर इसे आप एयर टाइट जार में रखकर कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको कोई स्नैक बनाना हो तब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम एक mushroom लेंगे और इसे सबसे पहले हम इस बैटर में अच्छे से कोट कर लेंगे। फिर इसमें से निकाल कर हम इसे ब्रेड क्रम्स में डालेंगे। ब्रेड क्रम्स से अच्छे से कोट करेंगे। फिर इसे हम वापस इस बैटर में डालेंगे। हम इसे बैटर से अच्छे से कोट करेंगे। अब हम इस बैटर में से निकाल कर वापस ब्रेड क्रम्स में डालेंगे और फिर ब्रेड क्रम्स से अच्छे से कोट कर लेंगे। हम इसे डबल कोटिंग कर रहे हैं। ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो mushroom है वो वैसे ही बहुत सॉफ्ट होता है। तो अगर आप इसकी डबल कोटिंग नहीं करेंगे तो सॉफ्टनेस की वजह से जो इसकी बाहर की लेयर है वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगी बाद में, और इसकी बाहर की लेयर एकदम क्रिस्पी बनी रहे, इसके लिए हम इसे डबल कोटिंग कर रहे हैं। और साथ ही इसकी स्टफिंग भी बाहर नहीं आएगी। और इसी तरह से हमने सभी mushroom बनाकर तैयार कर लिए हैं। इधर हमने ऑयल भी पहले ही गर्म कर लिया था। ऑयल मीडियम हॉट होना चाहिए। और अब हम इसमें एक एक करके mushroom डाल देंगे। और पहले ही डालते हम इन्हें नहीं पलटेंगे, थोड़ा सा हम इन्हें नीचे से सिकने देंगे, उसके बाद ही हम इन्हें पलटेंगे। और इस तरह से देखिए इन्हें सब तरफ से गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम टू हाई रखेंगे। देखिए इनके ऊपर कितना बढ़िया गोल्डन कलर आ चुका है, यानी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। और ये देखिए ये एक mushroom का पकोड़ा मैं आपको दिखाती हूँ, कितना ज़्यादा क्रंची है। और मैं आपको ये काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से बहुत ज़्यादा क्रंची था और अंदर से आप देख सकते हैं कितना मॉइस्ट और कितना जूसी है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप भी इस Crispy Mushroom pakora को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव में साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।